हेलो एंड welcome आज हम लोग अगेन कानून के बारे में कुछ डिस्कस करेंगे। एक बॉम्बे में एक केस हुआ है, एक कार में कुछ एक्सप्लोसिव मिले थे और सामान उसकी इन्वेस्टिगेशन हुई। तो वो तो एक रेफरेंस है, वहाँ पर एक सेक्शन बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रही, वो है section two eight eight six, दो सौ छियासी IPC की जो धारा है। उसमें क्या है, देखो अपने देश में मैंने विविध अधिनियम में एक एक्सप्लोसिव एक्ट, जो इंडियन एक्सप्लोसिव एक्ट 1908 में बनाया गया था, जिसको अंग्रेजों ने 1908 में जो ज्वलनशील पदार्थ होते हैं उसके लिए अंग्रेजों ने 1908 में ही एक अधिनियम बनाया था। आ, क्योंकि उनको लग गया था कि 1908 में आपको पता है कि बंगाल विभाजन हो गया था, स्वदेशी आंदोलन कर रहे थे, भारत में क्रांतिकारियों का जन्म हो रहा था, नए नए क्रांतिकारी आ रहे थे, तो अंग्रेजों को ये हमेशा डर रहता था कि जो है एक्सप्लोसिव का कहीं यूज़ ना हो, इसलिए उन्होंने ऐसा कानून बनाया था आ, उसको काउंटर करने के लिए। हालांकि एक प्रोविज़न IPC में है, section 286 ऑफ IPC, वो जो बात करता है negligent conduct with respect to explosive substance, जैसे कि आ, किसी फैक्ट्री में या लापरवाही पूर्वक कोई ज्वलनशील पदार्थ है, वहाँ पर कुछ अनहोनी होती है और किसी की जो है लाइफ इन डेंजर हो जाती है, बहुत गंभीर रूप से चोटिल हो जाता है, ठीक है। कई केसेस में तो ऐसा देखा गया है कि आदमी के डेथ भी हो सकती है। तो इन चीज़ों को देखने के लिए जो section 286 है IPC, वो बनाया गया है। अच्छा, इसमें समझौता नहीं होता है। कुछ ऐसे IPC में ऐसे भी प्रावधान होते हैं जहाँ समझौता का स्कोप होता है, लेकिन ये ऐसे कुछ क्राइम होते हैं जिनमें क्या है कि समझौते का कोई स्कोप नहीं होता है। ये भी एक संज्ञेय, एक कॉग्निजेबल ऑफेंस है और जमानत ऑफ कोर्स इसमें मिल जाती है। और इसमें दो टर्म बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान रखने वाली बात है। एक है कि नेग्लिजेंस ना, कि मतलब उतावलेपन में आकर के, जैसे अगर कानून की भाषा देखेंगे, या उपेक्षा से ऐसे काम कर देना जिससे कोई ज्वलनशील पदार्थ है वो फट जाए या जल जाए और लोगों की लाइफ इन डेंजर हो जाए, तो ऐसे संकट जहाँ पर उत्पन्न होते हैं वहाँ पर 286 लग जाता है। इसमें सिक्स मंथ्स की जो है जेल का भी प्रावधान है। और बस इसमें सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि इसमें कोई ऐसा चीज़ नहीं कि इसमें कोई समझौता हो सके। तो छः महीने की जेल, एक हज़ार तक का जुर्माने का भी प्रावधान है, दोनों भी मिल सकता है। Of course it is on the magistrate के ऊपर डिपेंड करता है। तो I hope ये आपको समझ में आया होगा। section 286 है और इंडियन एक्सप्लोसिव जो 1908 का, उस पर हमने पहले से ही बहुत पहले उसको डिस्कस किया हुआ है विविध अधिनियम में। तो I hope ये सेक्शन आपको समझ में आया होगा। ये है ज्वलनशील पदार्थ के रिस्पेक्ट में जहाँ पर एक व्यक्ति को सावधानी रखनी चाहिए। Stay blessed, stay safe.